माई क्रेम आट चाइनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन क्लिक कीजिए ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए आज मैं आपके लिए माई क्रेम से एक न्यू डिजाइन का क्लज लेके आई हूँ आप से भी कोई वीडियो अच्छा लगेगा अगर आप कोई मेरे वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूले और आप मुझ मुझे सोशल मेडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम फेस्बूक या वाट्सअप वाट्सअप का नंबर अबाउट सेक्शन में दिया हुआ है और बाकी सब डीटेल डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगी और एक इंपोर्टन चीज है कि बहुत से मेरे वीवर में वह सारा डीटेल दिया है कि कि इस तरह से इनर आप स्टीज कर सकते हो जले फ्रेंट स्टाट करते हैं आज का ये वीडियो तो माइक्रेम फ्लच बनाने के लिए मैंने या पे सबसे पहले दो कॉड ली है इसे मैंने इस तरह से डबल किया है दो मीटर के कॉड है सिंगल दो मीटर की कॉड है इस क्लच में जितने कॉड मैंने यूज किये है वो सारे दो मीटर के ही है मैंने आपको 2 method बताये थे cord joining के लिए जब हम बै कलउक्त बनाज किज बनते हैं तो अक्सर में नॉट लगा के ही बनाना स्टार्ट कियी ओजी अड़ी इन लेकिन ये भी method मेने सब से starting में आपको दीखा है था आज मैं उसी method सेrock कॉट जोइन करूंगे आप चाहे तो अलग में तरसे भी कर सकते हैं जो कि मैंने अभी रिसेंटली बैक के वीडियो में भी दिखाया है उस ताइप से भी आप कर सकते हैं तो मैंने पहले कॉट को इस तरह से डबल किया है यहाँ पर देखें दूट लुप बने हैं इसके अब जो हमें क्या करना है इसका जो सेंटर है इसे पकड़ के इसके सेंटर के अंदर डालना है अस लुप को ऐसे ही रखना है और एक कört अंदर चले में की और इसका जो सेंटर इस कॉड़ का वो यहाँ पर आ गया है अब हमें जब हम नौट लगाते हैं उसी तरह से हमें कॉड लेनी है लेकिन नौट लगाते वक्त हम दो साइड से कॉड लेते हैं और नॉट लगाते हैं यहाँ पे हमें सिर्फ सिंगल एक ही टाइम नॉट लगानी है बस हो गया जॉइन अब इसे धीर इसे नीचे खीच लेंगे तो देखे फ्रेंट्स इस तरह से यह कॉट जॉइन हो गई है मैं आपको और एक करके बताती हूँ दो कोड़ एक कोड़ को इसके अंदर से लेंगे अब यहाँ पे एक नॉट लगा देंगे सिंपल नॉट ही लगाना है लेकिन एक साइड से ही लगाना है ना कि दो साइड से और इसे धीरे-धीरे करते हूए हम टाइट कर लेंगे इस तरह से और इसे दीरे से उपर खीच लेंगे तो कॉड़ जॉइन हो गई अब मैं बताऊंगा आपको कि इस तरह की कॉड़ और जैसे कि हम इस तरह से कॉड़ सारे बना लेंगे तो उसके बाद इसे किस तरह से जॉइन करना है क्लच को जितने कॉड लगेंगे आपको इसी तरह से जॉइन करना है और उसके बाद यह जो हमने जॉइनिंग किये हुए कॉड है उनको हम लेंगे और साइड साइड वाले दो-दो कॉड लेंगे दो-दो कॉड छोड देंगे और यहाँ पर सिंपल नॉट लगाएंगे स्क्वेर नॉट अब जो है हमें दोनों साइड से नॉट लगाना है टाइटली नॉट लगाएंगे अब यह मीडल जो कॉड है इसे खीच लेंगे ताकि ठीक से उपर की तरफ दिखें बस हो गया जोइन इसी तरह से हमें आगे भी कॉड जोइन करना है और एक जो डबल हमने जॉइन किया हुआ कोड होता है इस तरह का वो लेके हमें फिर से इसके दो और उसके दो लेके फिर से यहाँ पे स्क्वेर नोड लगाना है इसे तरह से यह सारे हमें जॉइन करने हैं मैंने यहाँ पे कुछ करके रखे हैं देखे फ्रेंट्स मैंने यहाँ पे यह करके रखा है अब यह जो हमने किया है वो भी यहाँ पे हम अटेच कर लेंगे तो देखे इसके दो कॉड़ और इसके दो कॉड़ इसको लेकर हम यहाँ पे एक स्क्वेर नॉट लगा देंगे कॉला तो फ्रेंट्स इस तरह से यह मैंने सारे कॉड़ यहाँ पे अटेच किये है अब इसका जो सरकल है वो किस तरह से बनाते मैं आपको बताऊंगे इसका यह जो एंड है इसके हम दो कॉड़ लेंगे और दूसरे साइड का जो एंड है उसके हम साइड वाले दो कॉड़ लेंगे और यहाँ पे देखे इससे मिलाकर हम यहाँ पे एक स्क्वेर नॉट लगा देंगे फिर से तो यह राउंड सरकल हो जाएगा तो मैं आपको बता देती हुआ इस क्लज के लिए मैंने जो कॉड लिए वो टोटल 50 कॉड है और सारे मेरे दो मिटर के ही कॉड है टोटल हमें 50 कॉड लगे है और अगर इस तरह से अगर काउंट करें तो 25 लगे है कॉड मुझे अब हम यहां से सिंपल नॉट और एक लाइन लगा लेंगे कई से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं दो नॉट के बीच में एक नॉट तो एक लाइन है आपर हमने सिंपल्स स्कूर नॉट लगा दिये है अब देखिए दो नॉट के बीच में हमें नॉट लगाना है फिर से दो नॉट के बीच में फिर यह दो नॉट चोड़ देंगे हम आगे वाले दो नॉट लेंगे और इसके बीच में फिर से नॉट लगाएंगे पिर ए छोड़ देंगे आगे वाले दो नॉट लेंगे इसके बीच में इसी तरह से ये पूरा सर्कल कम्प्लीट करना है दो दो नॉट के बीच में नॉट लगाएंगे फिर वो दो नॉट छोड़ देंगे कंटिनियूसली नॉट नहीं लगाना है हमे थिर दो नॉट के बीच में एक नॉट लगाते हुए ये पिर दो धर कुम्प्लिट किया है अब जो है हम डिजैन बनाने यहां से स्टार्ट करेंगे तो देखेécole 2 not और इसके बीच में एक not तो यहा पर हमें 8 coag मिलते हैं तो दूसरे side भी हमें 8 coag पाते हैं, हां, तो यह जो first coag है side वाले जो आट coag हैंπα उसमें से Southern coag है इससे हम लेंघे और यहां से piping स्तार्ट करेंगे तो देखें इस तरह से हमें डिजाइन बनानी है तो यह एक बन गई अब नेक्स जो दो नौट है इसके हम कॉड ले लेंगे तो यहाँ पे हमें आट कॉड मिलते है और जो हमने पहले वाला जो हमारा डिजाइन जो हमने बनाया था वहाँ पे देखें यह जो लास्ट वाला कॉड है इसे हमने छोड दिया था क्योंकि इसमें जो लास्ट वाला था उसे लेके हमने यह डिजाइन बनाई तो इसमें जो लास्ट वाला है उसे लेके हम यहाँ पे डिजाइन बनाएंगे तो देखें फ्रेंड्स इस तरह से यह डिजाइन बनाएंगे पूरा सर्कल कम्पलीट करना है तो फ्रेंड्स इस तरह से डिजाइन बनाते हुए हमने एक राउंड कम्पलीट कर लिया है अब नीचे की मतलब साटिंग किस तरह से करते नीचे की डिजाइन किस तरह से बनाती है वह मैं आपको बताती हूँ यह लास्ट हमने जो यहाँ पर लास्ट डिजाइन बनाई थी उसका एक कॉड है और इसके साइड वाला कॉड और इस साइड वाले दो कॉड ऐसे हमें मिडल में चार कॉड लेने हैं और एक सिंपल नौट यहाँ पर लगा देना है अच्छे से टाइट अब यह दो कॉड और साइड वाले दो कॉड लेकर यहाँ पर एक सिंपल नौट लगाएंगे दूसरे साइड सेम उसी तरह और फिर मिडल में एक नौट एक और बताती हूँ कर दो अज करें होँ धसी कर दो कर दो तो जैसे कि मैंने आपको बताया था इसी तरह से एक लाइन हमें पूरी एक सर्कल पूरा इसी तरह से चार चार नॉट बीच-बीच में लगाने हैं उसके बाद हमें फिर से डिजाइन बनानी है तो उसके लिए फिर से हम कॉड काउंट करेंगे हमें 8 कॉड चाहिए हाथ में साइड वाला एक इस तरह से लेंगे और फिर से यहां से पाइपिंग स्सार्ट करेंगे लास्ट का एक जो है उसे हम छोड देंगे और इस तरह से हमने डिजाइन बनाई है मैं आपको और एक दिखाती हूँ जैसे कि हमने उपर डिजाइन बनाई है उसी तरह से हमें डिजाइन बनानी है यहां पर नीचे लास्ट वाला जो है उसे हम छोड देंगे तो इसी तरह से हमें कंटीनियू करना है एक डिजाइन तो देखें फ्रेंट्स मैंने यह जो डिजाइन यह पाच लाइन तक कम्प्लीट की है क्यूंकि क्लज हम जो बना रहे वह च्लज है और च्लज की जो हाइट होती हो वह कम होती हो और चोडाई में ज्यादा होती है और हाइट कम होती है इसलिए मैंने इसके हाइट यहां तक रखी है यह 5-6 इंच तक इसके हाइट होगी और जो डिजाइन में बनाई है यह 5 डिजाइन तक इसके हाइट बनाई है अब जो है हमें फिर से इसके कॉर्नर में जो जो ग्याब होता है उसमें नौट लगाना है जैसे कि हमने यहाप पर लगा है तो देखिए फ्रेंड्स यहाप पर जो ग्याब था वहाप पर हमने तीन तीन नौट लगा लिए है और इसे एक लेवल हमने बना लिया है अब जो है क्लच के दो साइड निकालेंगे हम यह और यह तो इस साइड में यहाप पर हमें दो नौट मिलते हैं तो इन दो नौट के बीच में एक नौट लगाएंगे साइड में एक लगाएंगे दूसरे साइड में बे एक नौट लगा लेंगे तो अब हमें यहाप यह तीन नौट मिलते हैं तो इसके बीच में हम दो नौट लगाएंगे यहापर एक और यहापर एक और यह जो दो नौट हमने लगाए है इसके बीच में और एक नौट लगा देंगे तो इस तरह से हमने यहापर चोटा सा ट्रैंगल बना लिया है दोनों साइड हमें इस तरह से ट्रैंगल बनाना है तो देखें दोनों साइड से इस तरह से ट्रैंगल बनाने के बाद जो बीच का जो पैसेज है इसमें हम नौट लगा लेंगे तीन लाइन तक तो देखें एक, दो और तीन यह तीन नौट का यहापर हमने ट्रैंगल बनाया है तो इसके आगे वाले कॉड को लेके हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो यह हमें दो नौट मिलते है तो यह दो नौट के बीच में नौट लगा एंगे और यहाँ से हम अप झाल झाल तो देखिएँpres तरह से हमने तीन लाइन तक पार लगा है एक एक नॉट साइड से हमने कम किया है और किसी तरह से मेंने दूसरे साइड से भी तीन लाइन बना ली है और हमारे दो साइड के ट्रेंगल अब जो है हमें इस कलच को उल्टा करना है तो अब हमने इसे उल्टा कर लिया है अब जो हमने ट्रैंगल बनाया था उसका जो मतलब यह दू खॉर्नर है इस ट्रैंगल के तो हमें एक साइब किट लेना है और इस कारणर के जो चार कोड है उनको हमें लेना है इस तरह से और यहाँ पर नॉट लगा देंगे इसके बाद वाले एक एक कॉड छोड देंगे इसके बाद जो कॉड आती है उसे लेके फिर से हम यहाँ पर नॉट लगाएंगे पर नॉट लगाएंगे उसके बाद वाले एक कॉड फिर से छोड देंगे और फिर नेक्स्ट कॉड लेके आप एक नॉट लगाएंगे तो यह हो गया एक कॉर्नर इसी तरह से बाद की की तीन कॉर्नर जो है उसे हमें लॉक करना है देखिए जो कॉड हमने छोड़े थे यह फिरस्ट कॉड था यहाँ पर हमने नॉट लगाए थी इसे हम मिडल में लेंगे इस तरह से और जो छोड़े हुए कॉड है उनको लेके यहाँ पर फिर से एक एक नॉट लगाते जाएंगे क्योंकि इसे हम अब हम इसे डबल लॉक करेंगे ताकि जब हम इस क्लच को सीधा करेंगे तो कुछ भी ग्याप दिखना नहीं चाहिए एक दम फाइन आना चाहिए इसलिए हम इसे डबल लॉक करेंगे तो जो जो हमने कॉड छोड़े थे उसे लेके हम यहाँ पर नॉट लगा रहे हैं तो यह एक कॉर्नर लॉक हो गया इसी तरह से हमें बाकी के तीन कॉर्नर लॉक करने हैं जैसे कि हमने ये सारे कोने कर लिये है उसके बाद में जो राइट स्पेस यहाँ पर स्ट्रेट बचता है वहाँ भी हम ठीक इसी तरह से एक कॉड छोड़ के एक कॉड इस तरह से यहाँ पर नॉट लगाते जाएंगे स्ट्रेट में इस कॉड को में थोड़ा थोड़ा कट कर जिती हूँ क्यूंकि इसे हमने डबल लॉक कर लिया है तो ये बीच में आ जाएंगे तो कन्फ्यूज हो जाएंगे इसलिए मैं इससे थोड़ा कट किया है बाद में इसे में एक एक इंच पर कट कर दूँगे तो अब हम एक कॉड छोड देंगे और फिर आगे वाला कॉड लेंगे पहले अंदर के सारे कॉड बाहर निकल लीजए अगर एक भी कॉड अंदर रह गया तो बाहर से जब हम सिधा करेंगे तो बाहर से दिखेगा हुआ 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 है तो इस तरह से में ये लॉग किया है और जैसे कि मैंने आपको डबल लॉग करते हुए बताया था यहाँ पर उसी तरह से मेंने ये डबल लॉग भी किया है अब जब एक्स्ट्रा कॉर्ड है इसे हम कट कर देंगे और इसकी जो एंडिंग है वो मैंने डीटेल में इसलिए नहीं दिखाए क्यूंकि मैंने मेरे काफी वीडियो में एंडिंग जो होती है बैग या कलच की वो डीटेल में दिखाएं एक इंच की डिस्टंस पर कट कर देंगे अब हम इसे जला कर स्टिक कर देंगे आप जाए कि इसे स्टिक भी कर सकते है या फिर जला कर ऐसे भी छोड़ सकते है क्यूंकि इसके उपर जो ही इनर आ जाएगा तो यह सब हाइड हो जाता है कि अजले के इसे स्टिक कर देंगे तो इसे स्टिक करने के बाद आप हम इसे सीधा कर लेंगे तो ये ख्लच जो है मैंने सीधा कर लिया है तो ये कुछ अंदर से इस तरह से दिखेगा इसके उपर हमारा इनर आजाता है पॉकेट का तो ये सब हाइड हो जाएगा और अगर आप अच्छे से इसकी एंडिंग करेंगे अंदर से तो इसकी फिडिशिंग बाहर से बहुत ही अच्छा आएगी जैसे के आप यहाँ पर देख सकते हो एकदम फाइन फिनिश आती है अगर आपने अंदर से ठीक से एक एक कौट ठीक से लेके किया तो इस तरह से यह क्लच रेडि है अब हम इसका इनर स्टीज करेंगे तो फ्रेंट्स आज मैं आपको इस क्लच का जो इनर होता है वो किस तरह से स्टीज करते है वो भी डिटेल में दिखाने जा रहे हो तो इसके लिए मैंने यह clutch जो हमने बनाया है उसे इस कपड़े पर रखा है इसे मैंने डबल फोल्ड किया है और इसके उपर रखेंगे हम और साइड से एक इंच और इस साइड से एक इंच छोड़ते हुए हम इसे कट कर देंगे तो देखें यहाँ पर मैंने इस जिब इस रणर में इस जिब को डाल दिया है यहाँ पर एक लेवल करके यह जो जिब है इसे इसके अंदर समान तरीके से अंदर लेके पुश करना है तो यह इस तरह से इसके अंदर आ जाएगी और यह हमारी जिब अभी रेडी है तो यह जो हमने कपड़ा कट किया था तो इसे यहाँ पर देखें और यह बॉल्डर है तो यहाँ पर हम कुछ नहीं करेंगे लेकिन यह जो दूसरी साइड है इसे हम थोड़ा करके स्टीच कर लेंगे तो इसे मैंने एक बार फोल्ड किया फिर में और एक बार यहाँ पर छोटा सा फॉल्ड कर दूंगे तो इस तरह से हम इस पर स्टीच डालने है तो देखे हमने इसे स्टीच लगा लिया अब यह जो हमने जिब तयार करके लिए है इसे हम इसके उपर उल्टा रखेंगे एक इंच और यहाँ से एक इंच चोड जीक रहा है तो मेरे पास दुपड़ा जीब का अब अब को इसके मेजर्मेंट नहीं बता है लेकिन आप का मेजर्मे zwar मेजर्मेन्ट लेते उसे इसे इचिब ली जिए शुल्ग an The Ande यहां पर मैंने जिप को इसके उपर उल्टा रखा है और यहां से स्टीच करेंगे स्टीच करते वक्त जिप पर ध्यान देजिए जहां पर यह हमारा फूट आ जाता है वहां पर जिब ना आने पाए अगर ऐसा हो जाएगा तो आपकी जो नीडल होती है वह ब्रेक होने हो सकती है तो ध्यान से कीजिए देखे इस जिप को हमने लगा लिया है अब इसे इस तरह से टर्न कर लेंगे हम और इसके ऊपर फिर से एक स्टीच डाल देंगे हम इस तरह से इसके ऊपर से स्टीच डालने हैं तो यहां पे जैसे के हमने स्टीच डाल दी है अब जो है हमें इस सैड से इसे स्टीच करना है इस तरह से तो मैंने यहां पे एक स्टीच लगा दी है अब इसे हम सीधा कर लेंगे और सीधा करने के बाद इसके ऊपर फिर से इसी तरह से एक स्टीच लगा देंगे जैसे के हमने यहां पे लगा है उसी तरह से यहां पे एक स्टीच लगा देंगे तो देखें यहां पे भी हमने इसी तरह से स्टीच लगा ली है अब हम इसे फिर से उल्टा करेंगे इस तरह से और इसके जो साइड से उसे हम स्टीच कर लेंगे इसके एजिस ठीक से जोइन कर लेंगे पहले उसके बाद हम यह आप पर स्टीच लगाएंगे जैसे कि हमने यहाँ पर स्टीच डाली है ठीक उसी तरह से हम यहाँ से भी स्टीच कर लेंगे एक इंच कर लेंगे मैंने दोनो साइड से स्टीच कर लिया है और एजो एक्स्ट्रा है इसे हम कट कर देंगे अब हम इसे सीधा कर लेंगे इस तरह से यह हमारी कलच का इनर बनके रेडी है तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने एलो कलर का धागा लिया है वो स्वी ली है और यह जो हमने इनर बनाया है इस इनर को हम इसके अंदर डाल देंगे खोल के तो फ्रेंड्स इस कोनी से हम स्टार्ट करेंगे स्टीच डालना तो देड्स प्रेंड्स तो दिखिए फ्रेंट्स इस तरह से हमने इस कोई इनत लगाया है यह हमारे क्लच बनके रेडी है तो फ्रेंट्स इस आज का हमारे क्लच काई विडियो हैं Clay अज अब को अच्छा लगा होिए अगर आपको यह मेरा वीडियो ना को सब्सक्राइब करें और कुछ के ना चाते हो या कुछ सुजा हो तो फ्लीज कमेंट कर दीजे मैं जल्दी लोटूंगे नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई थैंक्यू